करें भैया के चैनल को, BHOPAL में बेस्ट काम है। बिल्कुल। बहुत ही बढ़िया फिटिंग हुई है, कोई भी वायर कटिंग नहीं हुई है, कपलर टू कपलर पूरा काम हुआ है। वीडियो में आपने देखा ही होगा, वो अभी आ जाएगा। और सुमेर भैया का काम बहुत अच्छा है, मैंने यूट्यूब वीडियो पे इनका देखा था और उसी से कांटेक्ट करके आया हूँ। और।
हेलो गाइस, मैं हूं Sumer Singh and welcome back my YouTube channel. जो दोस्तों आज हमारे पास है ये 2024 न्यू लेटेस्ट LXI brezza, जो आज हम लोग इसमें इंस्टॉलेशन करने वाले हैं। हम लोग स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल जो ये रहेगा हमारा मारुति ओरिजिनल रहेगा। तो जो ये हम लोग जो इसके अंदर जो इंस्टॉलेशन करने वाले हैं, जो इसके अंदर टच स्क्रीन लगा हुआ है 9 इंच एंड्रॉइड, इसमें हम लोग बिल्कुल लर्निंग करके बताने वाले हैं। तो फर्स्ट आप देख सकते हैं ये है हमारा स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल है और ये रहता है हमारा मारुति ओरिजिनल जेन्युइन पार्ट रहता है। और आप ये देख सकते हैं मारुति ओरिजिनल एक्सेसरीज है ये। और आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको ये वाला जो ब्लैक कलर का ये वाला जो सॉकेट आता है, ये वाला सॉकेट जो है हमारा जो मारुति का जो हम लोग जो आफ्टर मार्केट लगाते हैं, जो ये वाला जो स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल लगाते हैं, जो वहाँ से जो आता है जो ओरिजिनल जो हब आता है मारुति का, जो इस टाइप का ये वाला जो वाइट कपलर आता है, ये आप देख पा रहे होंगे मेरे हाथ में ये वाला जो वाइट कपलर है, ये वाला वाइट कपलर उसके अंदर फिट होता है। और ये वाला जो है आपका ये जो टॉप वेरिएंट के अंदर लगता है ब्लैक कलर का सॉकेट। और, और ये वाली जो रंग बिरंगी जो वायर वाला सॉकेट देख रहे हैं, ये वाला जो स्टेयरिंग के नीचे ये वाला जो है सॉकेट जो है इसके अंदर जो फिटमेंट रहेगा, क्योंकि ये जो brezza के अंदर जो है स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल की वायरिंग नहीं देते हैं तो हमें एडिशनल वायर करना पड़ता है। तो फर्स्ट आप देख सकते हैं ये वाला जो है ब्लैक कलर का जो ये वाला जो सॉकेट है, इसको हम लोग बिल्कुल काट के ये वाली जो पिने हैं, पिने हम लोग बिल्कुल जो है बिल्कुल हम लोग जो है बिल्कुल सावधानी से पूरी निकाल लेंगे। ये वाली जो पिन यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये वाली जो पिने हम लोग जो है बिल्कुल सावधानी से निकाल लेंगे। और ये वाले जो वाइट कलर के सॉकेट के अंदर ये वाली जो पिने हैं हम जो है बिल्कुल जो ये हम जो है शिफ्ट कर देंगे इसमें। और आप देख सकते हैं ये वाला जो सॉकेट हमने निकाल लिया इसके अंदर से बिल्कुल, और इसकी जो पिने बिल्कुल हमने बिल्कुल सावधानी पूर्वक से हमने इसकी जो है पिने बिल्कुल बाहर निकाल ली है। और, और आप देख सकते हैं ये है हमारा मारुति क्लॉक स्प्रिंग है। तो इसके अंदर ये वाला जो सॉकेट रहता है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वाला जो सॉकेट है इसके अंदर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बैठता नहीं है। और आप ये देख पा रहे होंगे इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं बैठता। इस चक्कर में हमें जो है ये वाला जो है सॉकेट है हम लोग निकाल के बाहर कर देते हैं। और आप ये देख रहे हैं ये वाला जो वाइट कलर का जो सॉकेट रहता है ये वाला बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बैठ जाता है। और ये वाला वाइट सॉकेट आपके ये जो ओरिजिनल जो आप जो स्टीयरिंग व्हील खोलते हैं उसी के अंदर निकलता है ये। तो ये हमने इसकी जो ऊपर वाली ये वाली जो वाइट वाली जो कैप है ये वाली हमने निकाल दी है। और ये हम ये हम ये लाइन बाय लाइन हमारी ये जो वायरिंग है, वायरिंग ये हमने दो कपलर डाल दिए। ये आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये वाली जो वायरिंग हमने जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये हमने इसके अंदर जो लॉक के अंदर डाल दिए। और अब ये वाला जो सादा स्टीयरिंग है इसमें हम लोग किस टाइप से ये वाला जो एयरबैग निकालते हैं, मैं आपको मैं इसकी भी मैं आपको मैं बिल्कुल फुल जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहें।
तो आप ये देख सकते हैं ये वाला जो वाइट सॉकेट भी हमने बिल्कुल बना के बिल्कुल तैयार कर दिया है हमारा स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल। और ये वाला जो सॉकेट, ये वाला जो स्टीयरिंग माउंट है, ये वाला हम लोग इसमें जो है कनेक्ट, ये हम लोग कनेक्शन करने वाले हैं। तो फर्स्ट हमें ये वाला जो एयरबैग निकालने से पहले, और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो बैटरी का ये वाला जो या जो प्लस वाला वायर है, माइनस या प्लस आप कोई सा भी आप निकाल सकते हैं। तो ये वाला हम लोग जो है दस के पाने से इसको जो है हम लोग लूज़ कर लेंगे इसको। आ, इसका एक बैटरी का एक पॉइंट निकाल देंगे। ये आप ये देख पा रहे होंगे ये बैटरी का हमने एक पॉइंट निकाल दिया यहाँ से। ये हमारा पूरा ये वाला जो एक बैटरी का प्लस वाला है ये हमने निकाल के हमने साइड में कर दिया, ताकि जैसे हम कभी स्टीयरिंग माउंट, जैसे हम कभी स्टीयरिंग खोलते हैं तो आपकी ये जो मीटर पे चेक लाइट बिल्कुल नहीं आएगी। बिल्कुल सावधानी से आप इसमें जो है पूरा इसमें काम कर सकते हैं। ये वाला जो एयरबैग निकालने के लिए आपको माइनस वाला पेचकस ले लेना रहता है, वो और आप ये देख सकते हैं। यहाँ पे आपको तीन होल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे यहाँ पे एक स्प्रिंग रहती है, स्प्रिंग को जस्ट अपोजिट साइड जैसे आप कभी पुश करते हैं तो ये वाला जो है एयरबैग इस टाइप से निकल जाता है। और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो एयरबैग का जो है वायर है ये वाला भी हम लोग निकालेंगे, येलो वाला, ये आप देख पा रहे होंगे। और ये हमने जो है एयरबैग हम लोग ये वाला जो निकाल देंगे, ये वाला एयरबैग हमने हटाया, यहाँ पे देख पा रहे होंगे बिल्कुल ये बिल्कुल सावधानी से हमने ये जो निकाल दिया, यहाँ पे देख पा रहे होंगे बिल्कुल बढ़िया तरीके से। इसके अंदर भी कोई हम कोई जल्दबाजी नहीं करते, बिल्कुल ये बिल्कुल सावधानी से इसका जो है काम कर देना रहता है। और आप ये देख पा रहे होंगे ये हमने बीच का सेंटर बोल्ट हमने खोल दिया और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो निकल जाता है बिल्कुल सावधानी से निकल जाता है। ये आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो स्टीयरिंग माउंट हमने ये वाला जो है हटा के हम जो है इसके अंदर हम जो है स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल हम लोग जो है लगाएंगे। और इसके जो है क्लॉक स्प्रिंग लगाने के लिए यहाँ पे दो स्क्रू दिए हुए हैं, ये वाले दो स्क्रू खोलेंगे हम बिल, बिल्कुल सावधानी से। यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये वाले दो, यहाँ पे दो स्क्रू रहते हैं, ये हमने दो ये हमने दो स्क्रू खोले और ये वाला जो फ्लैप है ऊपर वाला हम लोग निकाल के इसको हटा देंगे। और ये वाला जो क्लॉक स्प्रिंग निकालने के लिए एक, दो और यहाँ पे ये तीन, ये यहाँ पे तीन लॉक रहते हैं, ये वाले तीनों लॉक निकल जाते हैं। और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो वाइट जो सिंगल कपलर है ये वाला हम लोग निकाल के हटा देंगे। तो आप ये देख सकते हैं इसके अंदर जो क्लॉक स्प्रिंग के अंदर ये वाले दो सॉकेट दिए हुए आप ये देख सकते हैं। येलो वाला तो आपका एयरबैग का है और ये वाला जो सिंगल वाला वायर है ब्लू कलर का, ये वाला रहता है हमारा हॉर्न का वायर। तो आप ये देख सकते हैं ये वाला जो है सॉकेट हमने ये वाला निकाल दिया क्लॉक स्प्रिंग ये वाला, और ये वाली हॉर्न की वायर है।
तो ये है हमारा टॉप वेरिएंट वाला ये आपका क्लॉक स्प्रिंग या यहाँ पे देख सकते हैं। ये और आपका ये वाला जो हम लोग जो टॉप वेरिएंट वाला लगा रहे हैं, ये पूरा सेम रहता है। इसके अंदर जो है पिनें रहती है, इसके अंदर छः पिन रहती है और आपका जो आपका जो बेसिक मॉडल में सिर्फ सिर्फ आपकी ये जो दो पिन आती है और आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर छः छः पिन है। और ये वाला जो सॉकेट निकाला तो यहाँ पे आपको ये जो दो पिन दिख रही होगी, बस खाली इसमें जो है दो पिनें रहती है। तो ये वाला हम लोग लगाएंगे छः छः पिन वाला क्लॉक स्प्रिंग। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं यह वाला हमने सॉकेट लगा दिया है एयरबैग का। ये वाला हम लोग जो है हॉर्न का सॉकेट नहीं लगाएंगे क्योंकि ये वाला जो है हम लोग इसमें जो है वायरिंग करेंगे, ये इसके अंदर हम लोग वायरिंग करेंगे, बिल्कुल विदाउट वायरिंग कटिंग करेंगे हम लोग। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे हाथों में ये वाला जो आ, कलर कलर वाला ये वाला जो सॉकेट है, ये वाला हम लोग जो इसके अंदर जो है यहाँ पे हम लोग जो है फिटमेंट करेंगे इसके अंदर क्लॉक स्प्रिंग के अंदर। और गाड़ी की कोई वायरिंग कटिंग नहीं करने वाले हैं हम लोग। और ये वाला जो एंड्रॉयड म्यूजिक सिस्टम है इसके अंदर जाके हमारी ये वाली जो वायरिंग जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये वाली जो है कनेक्ट हो जाएगी। बाकी आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से। और इस टाइप से ये वाला जो है सॉकेट आपका ये जो कलर वाले जो वायर है, ये रंग बिरंगे वायर इसके अंदर जो है फिटमेंट हो जाता है सॉकेट। ये वाला सॉकेट अलग से लगाना पड़ता है क्योंकि brezza के अंदर, LXI brezza के अंदर जो है ये जो कंपनी जो है स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल के जो वायरिंग नहीं देती है। और आप ये देख पा रहे होंगे ये है हमारा क्लॉक स्प्रिंग जो ओरिजिनल वाली है, ये वाली फिटमेंट हो चुकी है। और ये आप ये देख सकते हैं वायरिंग, ये वाली वायरिंग आप देख सकते हैं, ये वाली वायरिंग हम लोग जो है इसमें जो है कनेक्शन करने वाले हैं। तो आप ये देख पा रहे होंगे ये वाले येलो और पर्पल कलर का ये आपका की वन की टू, और इसमें आपको मैं बता दूं आपका ब्लू और ये वाला ऑरेंज है, ये वाला ग्राउंड है, और ये वाला आपका ग्रीन वाला हॉर्न का वायर है और वाइट वाला आपका पार्किंग का वायर है। तो आप ये देख सकते हैं हॉर्न वाला वायर हम लोग जो इस टाइप से छील लेंगे। जो हमने जो एडिशनल जो ये वाला जो सॉकेट जो लगाया है उसकी वायर हमने छीली है, ना कि हमने कोई कंपनी वाली वायर छीली है। तो ये वाला जो कंपनी का जो सॉकेट है उसके अंदर हमने जो है वायरिंग छील के वो जो सॉकेट के अंदर हमने डाल दिया है। तो आप ये देख सकते हैं सॉकेट के अंदर डालने के बाद में इस टाइप से हम जो है वायरिंग टेप कर देते हैं ताकि गाड़ी में कोई शॉर्ट सर्किट ना हो और गाड़ी की भी कोई वायरिंग कटिंग नहीं होती है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे इस टाइप से हमने इसको जो है पूरा पैक कर दिया है स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल को। और ये बाकी जो वायर है और ये वाले दो वायर आए यहाँ पे, इनमें जाके ये वाली जो है वायरिंग जो है कनेक्ट हो जाएगी। बाकी आप देख सकते हैं ये वाला जो ये वाला जो सॉकेट है हमारा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये हमने फिटमेंट कर दिया इसका, यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो सॉकेट लगा और यहाँ से वायर लेके आपकी ये जो <coughs> ये वाली जो स्टेयरिंग माउंट तक, आपकी जो स्टीरियो तक ये वाली जो सॉकेट आ गए। और आप देख सकते हैं ये वाला जो है स्टेयरिंग MOUNT CONTROL वाला स्टेयरिंग व्हील हम लोग इसमें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिटमेंट कर देंगे। ये यहाँ पे देख सकते हैं, इसको बिल्कुल सावधानी से लगाना रहता है। जैसे आपने कभी एक दो चूड़ी इधर उधर कर दी तो जैसे आप कभी ड्राइविंग करते हैं तो ये वाला लेफ्ट या राइट स्टेयरिंग भगता है, तो बिल्कुल आपको बिल्कुल सावधानी से इसका जो स्टेयरिंग व्हील आपको बिल्कुल खोलना है और लगाना है बिल्कुल मार्किंग करके। और आप ये देख सकते हैं जो हमने जो वाइट वाला जो सॉकेट हमने कस्टमाइज़ किया था वो वाला जो क्लॉक स्प्रिंग के अंदर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिटमेंट हो गया। यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसके अंदर ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिटमेंट हो गया। इसके अंदर कोई हमने कोई गाड़ी की कोई वायरिंग कटिंग नहीं करी है, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। और ये आपका एयर बैग का येलो कलर का आपके ये वाला जो एयर बैग का और ये वाला जो सिंगल पिन है वो आपकी हॉर्न की रहती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पूरा फुल फिटमेंट हो चुका है, यहाँ पे हमने हटा दिया। और हम लोग अब चलते हैं स्टेयरिंग ये आपका एंड्रॉयड म्यूजिक सिस्टम पे। ये वाली जो ऑरेंज वाली वायर है ये वाली आपकी पार्किंग वाली वायर है और ये वाला ब्लैक वाला वायर हमारा ये जो ग्राउंड का वायर रहता है। तो जैसे हम लोग कभी हेडलाइट के फर्स्ट पॉइंट ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये वाले स्विचेस में स्टीयरिंग MOUNT CONTROL में ये वाली जो ऑरेंज कलर की लाइट इसके अंदर जो है ऑन हो जाती है। और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाली जो ऑन हो जाती है ये आपकी क्रूज कंट्रोल में और आपकी ये स्टीयरिंग MOUNT CONTROL में। और ये दो वायर हमने जो है आपकी ये जो आ, सिस्टम का जो म्यूजिक सिस्टम का जो सॉकेट है उसके अंदर हमने कनेक्शन किए हुए हैं। और आप देख सकते हैं पर्पल और ग्रीन पे वाइट लाइन ये है हमारा की वन की टू वाले वायर है जो इसके अंदर जो हम लोग जो है कनेक्शन करने वाले हैं। ये वाला जो पीछे वाला जो सॉकेट वाला आपका कंपनी वाला है और ये वाला जो एंड्रॉयड म्यूजिक सिस्टम में से जो सॉकेट आया है वो वाला आपका आफ्टर मार्केट का है। तो आप ये देख सकते हैं की वन की टू हमने इसमें जो है हमने कनेक्शन कर दिया है। और ये वाला वायर है आपका आपका पार्किंग और ग्राउंड का। और जैसे कभी आप भी जैसे कभी स्टीयरिंग MOUNT CONTROL लगाते हैं तो जैसे कभी आपको वायरिंग समझ में नहीं आ रही तो ये है हमारा कॉन्टैक्ट नंबर। आप हमसे बिल्कुल एनी टाइम कभी भी आप हमसे जो है वायरिंग के बारे में पूछ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको हर जानकारी दे देंगे। तो बाकी आप देख सकते हैं ये हमारा स्टीयरिंग MOUNT CONTROL हमारा बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिटमेंट हो चुका है। और हम लोग ऐप्स में आके स्टीयरिंग MOUNT CONTROL में जाएँगे और यहाँ पे हम लोग पहले स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे हम लोग लो पे करेंगे और ये आपका वॉल्यूम प्लस, ये आपका टिक लग चुका है ब्लू कलर का, वॉल्यूम माइनस टिक लग चुका है, म्यूट, ये म्यूट पे भी टिक लग चुका है आपका, ये नेक्स्ट, ये नेक्स्ट पे भी टिक लग चुका है, ये प्रीवियस, प्रीवियस पे भी टिक लग चुका है, ये मोड, ये मोड पे भी टिक लग चुका है।
ये हम लोग करेंगे आंसर, ये ये आंसर पे भी इजेक्ट, ये इजेक्ट पे भी, और ये वॉइस कमांड, ये वॉइस कमांड पे भी आपका ये जो टिक लग चुका है, ब्लू टिक लग चुकी है। और आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपकी पूरी की पूरी स्विच पे आपकी ब्लू टिक लग चुकी है, यानी आपका बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिटमेंट हो चुका है और गाड़ी में कोई गलत वायरिंग नहीं हुई है और पूरा विदाउट वायरिंग कटिंग पूरा ये वाला जो सिस्टम ये आपका ये फिटिंग हुआ। और आप देख सकते हैं एंड्रॉयड सिस्टम में कितने बिल्कुल प्रॉपर और बिल्कुल स्मूथली बिल्कुल जो है इसमें जो है वर्किंग करता है। और आप ये देख पा रहे होंगे ये वाला जो मोड भी बिल्कुल प्रॉपर वाइज तरीके से काम ये काम करता है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये आपका मोड बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम करता है। और ये वाला जो स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल भी आपका ये जो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम करता है। और आप देख सकते हैं आंसर जैसे हम करते हैं तो आप बिल्कुल आप डायरेक्ट आप ये जो है ब्लूटूथ वाले मोड पे आप आ, आप आ जाते हैं। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल इसके अंदर बिल्कुल स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम करता है और हमारे पास कोई भी गाड़ी का कोई वायरिंग कटिंग नहीं होता। और हम लोग अभी गाड़ी स्टार्ट करेंगे, कोई मीटर पे चेक लाइट तो नहीं है। और आप देख सकते हैं ये हमारी गाड़ी की ये हमने गाड़ी स्टार्ट करी तो इसमें आपको ये वाली जो हैंड ब्रेक का और आपका ये जो सीट बेल्ट का सिर्फ और सिर्फ शाइन आ रहा है, बाकी आपका ये जो आ, कोई सी भी चेक लाइट बिल्कुल भी मीटर पे नहीं आ रही है, क्योंकि ये वाला जो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसमें जो है काम हुआ है। और ये फिर से हमने ये वाली जो गाड़ी बंद कर दी तो आप ये देख सकते हैं ये बिल्कुल प्रॉपर वाइज तरीके से वॉल्यूम माइनस प्लस ये काम करता है।
थे आज हमारे पास ब्रेजा लेके सर ने वीडियो देखी तो सर आए हमारे पास स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल लगवाने आए थे तो सर से थोड़ा हम रिव्यू जान लेते हैं कि किस टाइप से फिटिंग हुई मतलब वायरिंग की मतलब वायरिंग कटिंग हुई या नहीं हुई तो सर से जान लेते हैं। नमस्कार सर।
नमस्ते नमस्ते।
जी।
आ, बहुत ही बढ़िया फिटिंग हुई है, कोई भी वायर कटिंग नहीं हुई है, कपलर टू कपलर पूरा काम हुआ है। वीडियो में आपने देखा ही होगा, वो अभी आ जाएगा। और सुमेर भैया का काम बहुत अच्छा है, मैंने यूट्यूब वीडियो पे इनका देखा था और उसी से कांटेक्ट करके आया हूँ और बढ़िया काम लगा, आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। तो लाइक करें आप प्लीज़ और सब्सक्राइब करें भैया के चैनल को, BHOPAL में बेस्ट काम है।